हेलो एवरीवन, सभी को मेरा राम राम। तो आइए होली के लिए स्पेशल सी एक mathri बनाकर तैयार करते हैं, एक हेल्दी कॉम्बो आटे और चने से। तो देखिए कैसे इसको हम बनाकर तैयार करते हैं। सबसे पहले हमें आटा लेना होगा, वो भी एक cup या आप 250 ग्राम के करीब आटा ले लीजिए। आप एक कटोरी का भी मेज़रमेंट कर सकते हैं, एक कटोरी ले लीजिए, उससे आप एक कटोरी आटा का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा अजवाइन मसल कर डाल दिया और थोड़ी सी kasuri methi डाल देंगे। kasuri methi मैंने एक चम्मच ली है, आधी हम अभी यूज़ कर रहे हैं, आधी हम बाद में यूज़ करेंगे। आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पर नमक डालेंगे। नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि नमक हमें दो पार्ट में यूज़ करना है। उसके बाद हम इसमें दो बड़े चम्मच के करीब रिफाइंड तेल डाल देंगे और अच्छे से आटा और तेल सभी मिक्सचर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद आधा cup पानी लेंगे, उसको हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक टाइट सा dough बनाकर तैयार करेंगे। mathri का जो dough बनता है आटे का, वो टाइट ही होता है, मुलायम आटा नहीं बनता है। मुलायम आटा करने से आपकी मठरियाँ कुरकुरी नहीं बनेंगी, तो इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखें और लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखें छोटी-छोटी टिप्स और ट्रिक्स के लिए। उसके बाद हम यहाँ पर आटे को अलग ढक कर रख देंगे। फिर हम वही बर्तन यूज़ करेंगे और आधा cup यहाँ पर हम बेसन का इस्तेमाल करेंगे। तो बेसन में मैंने पहले अजवाइन डाली, kasuri methi डाली, उसके बाद chaat masala, अमचूर मसाला और नमक, kashmiri laal mirch और थोड़ी सी हल्दी डालिए। और सबसे अच्छा फ्लेवर लाएगा कच्चा तेल, तो यहाँ पे कच्चा तेल आप दो चम्मच डाल दीजिए और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस तरीके का येलो मिश्रण बनकर तैयार होगा। उसके बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए अच्छे से आटे को टाइट गूँथ लेना है। तो जो बेसन का आटा होता है वो थोड़ा सा चिपकता नहीं है, फिर भी हम इसे सख्त आटा लगाकर इस तरीके से रेडी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप इस तरीके से बनाकर तैयार कर लीजिए और दोनों ही आटे को हम एक साथ ढककर 10 से 15 मिनट के लिए हम रख देंगे। रखने से क्या होता है कि आटा एक सार हो जाता है और थोड़ा सा फूल जाता है। फूलने से रिज़ल्ट अच्छा आता है। आप इंस्टेंट भी बना सकते हैं, पर 10 से 15 मिनट आप आटे को ज़रूर रख दीजिए, कभी भी आप कुछ बनाइए। उसके बाद मैं यहाँ पर दो-दो पार्ट में डिवाइड कर दूँगी और हम आटे वाला पार्ट पहले लेंगे और उसको हम सूखा आटा लगाते हुए बेलेंगे। एक मोटी पूरी बेल कर आपको तैयार करनी है इस तरीके से। अब इसको हम साइड में रख देंगे। उसके बाद हम चना वाला जो आटा तैयार किया था उसका पेड़ा लेंगे और इस पर भी सूखा आटा डस्ट करेंगे। इसको हम हल्के हाथों से बेलेंगे क्योंकि ये बहुत जल्दी टूट जाता है, तो इस पर थोड़ा सा हल्का हाथ चलाना है। और उसके बाद जो हमारा आट, आटे की पूड़ी थी उसको हम इसी पे ओवरलैप कर देंगे और इस तरीके से पलट कर हम सीधा कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे कि इसको हम दबाते हुए अच्छे से बेलेंगे, पूरा फैला देंगे और थोड़ी सी मोटी ही जो पूड़ी होगी या जो भी गोल ये हम बना रहे हैं ये थोड़ा सा मोटा ही होना चाहिए क्योंकि मठरी थोड़ी सी मोटी मोटी इसका बनकर तैयार होती है। अब हम क्या करेंगे, इसको हमें रोल करना है। तो रोल करने के लिए हम एक तरफ से ऐसे दबाते हुए गोल करते जाएंगे और एक पॉइंट, लास्ट पॉइंट पे आपको रुकना है, पूरा नहीं गोल करना है क्योंकि ये चिपकेगा नहीं। तो इसके, इसको चिपकाने के लिए एक चम्मच पानी लीजिए और आधा छोटा चम्मच इसमें आप मैदा डाल दीजिए और मैदा ना हो तो आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर इसको इस तरीके से फैला देंगे और अच्छे से चिपका देंगे। अभी अच्छे से चिपक जाएगा और खुलेगा नहीं, इसकी जो बाइंडिंग होती है वो अच्छी हो जाएगी। अब हम चाकू की मदद से इसको काट लेंगे। इस तरीके से गोल गोल शेप देते हुए काटते जाना है और अगर साइड का किनारा खुलता है तो आप उसी घोल को लगाते हुए चिपका दीजिएगा। बहुत अच्छा मठरी बनकर तैयार होगी। इस तरीके से खुलेगी नहीं वो तेल के अंदर। अब हम यहाँ पर सारी मठरियों को इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। उसके बाद एक बार दो बार आप इस पे बेलन चला दीजिए जिससे कि थोड़ा सा चपटा हो जाए और देखने में भी सुंदर लगने लगे। अच्छी सी डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाती है। आप तेल गर्म कर लीजिए मीडियम आंच पर, उसके बाद आंच को एकदम लो कर दीजिए और इस तरीके से पहले हम चेक कर लेंगे तेल गर्म हुआ है या नहीं। उसके बाद धीरे धीरे सारी मठरियों को एकदम धीमी आंच पर आपको तलना है, जल्दबाजी नहीं करना है। एकदम धीमी आंच पर ये मठरियाँ ना तो तेल सोखेंगी और ना ही ये ख़राब होंगी। तो बहुत ही कुरकुरी बनकर तैयार होती है और जलेंगी भी नहीं आपकी मठरियाँ। एकदम धीमी आंच पे बनाना है आपको, ये बात आप बहुत ध्यान रखिएगा। अब हम क्या करेंगे, एकदम गोल्डन ब्राउन सा हो गया है, अब हम इसको साइड में निकाल कर रख देंगे। इसी तरीके से हम सारे बैचेस को तल लेंगे। तलने के बाद एक ठंडा हो जाने देंगे। उसके बाद हम चाय से खा सकते हैं और महीनों इसको चला सकते हैं। होली पे मेहमानों को खिलाइए। तब तक के लिए बाय बाय।